नमस्कार, आप देख रहे हैं Final Post. एक बहुत ही बड़ी खबर लेकर के हम आपके सामने आए हैं और उस बड़ी खबर को ब्रेक करने जा रहे हैं हमारे editor in chief Gyaneshwar Gautam ji. Sir, क्या है खबर?
खबर बिहार से संबंधित है और बिहार में एक बार फिर से सियासी हलचल तेज हो गई है। मुख्यमंत्री महोदय अपने निकटतम सहयोगियों के साथ Delhi कूच कर गए हैं।
Delhi Nitish Kumar ji क्यों गए हैं?
देखिए, Delhi Nitish Kumar ji के जाने के जो कयास लगाए जा रहे हैं, ये खबर खास करके तेजस्वी यादव के लिए बहुत महत्वपूर्ण है।
हाँ। अच्छा।
क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के साथ जो गठबंधन हुआ था, उस गठबंधन के समय भी भारतीय जनता पार्टी नीतीश जी ये चाहते थे कि चुनाव लोकसभा और विधानसभा दोनों चुनाव साथ साथ हो जाए,
हम्म। हम्म। मतलब बिहार के विधानसभा का चुनाव ही Nitish Kumar चाहते थे कि लोकसभा के साथ हो जाए।
लोकसभा के साथ हो जाए, उस पर मतक नहीं बना, सरकार बन गई, चुनाव संपन्न हो गया, एग्जिट पोल के नतीजे आ गए, सब लोग बम बम हैं और सबको लगता है कि साहब ये एक बहुत राइट समय है कि चुनाव करा लीजिए और चुनाव करा के फिर से सत्ता में बने रहिए।
हाँ। हम्म। हम्म।
नीतीश जी की परेशानी सबसे ज्यादा क्या है सो समझिए।
हम्म। मतलब नीतीश जी कब चाह रहे हैं चुनाव कराना, पहले ये बता, बात बता दीजिए।
नीतीश जी चाहते हैं कि महाराष्ट्र और हरियाणा का जो चुनाव हो रहा है उसके साथ साथ बिहार का भी चुनाव हो जाए, और उसके पीछे नहीं, उसके पीछे के कारण को समझिए।
अच्छा, मतलब इतना जल्दबाजी क्यों है? कारण, हाँ।
उसके पीछे जो सबसे बड़ा कारण है वो ये है कि नीतीश जी के जो लीडर्स हैं उनके अंदर अब बड़ी बेचैनी जैसी हो रही है।
हम्म। अच्छा।
उनको लग रहा है कि हमारा शीर्ष नेतृत्व जो है वो नेतृत्व मेरा कमजोर हो रहा है, तो उनमें भटकाव की स्थिति आ रही है।
हम्म। हम्म।
जो राजनीति करने वाला व्यक्ति है वो तो अपना प्लेटफॉर्म खोजेगा और मौका देने के लिए आरजेडी तैयार बैठा हुआ है, इनको तोड़ने के लिए आरजेडी तैयार बैठा हुआ है।
हम्म। अच्छा।
<clears throat> तो नीतीश जी के लिए ये एक बहुत कठिन समय है ये निर्णय लेने का कि अगर यदि हम नवंबर में चुनाव महाराष्ट्र और हरियाणा के साथ बिहार का करा देते हैं तो वैसी स्थिति में जनता दल यूनाइटेड को टूटने से हम बचा लेंगे और हमारी स्थिति अच्छी हो जाएगी, एक बार फिर से हम सरकार में रहेंगे और हमारा अपर हैंड रहेगा।
बचा लेंगे, हाँ, हमारी स्थिति ठीक हो जाएगी।
ये भी तैयारी चल रही है, इस तरह की भी बातें चल रही थी कि नीतीश जी को, चूंकि नीतीश जी अब कमजोर हो गए हैं, दल पे भी उनका बहुत पकड़ नहीं रहा जो भारतीय जनता पार्टी के लोग सोचते हैं। उनका मानना यह है कि नीतीश जी को Delhi के किसी सम्मानित पद पर स्थापित कर दिया जाए, संभवतः एनडीए, संभवतः एनडीए के कन्वेनर के तौर पर Nitish Kumar को स्थापित कर दिया जाए और बिहार की जो गद्दी है वो भारतीय जनता पार्टी अपने हाथ में ले ले।
अच्छा,
जनता दल यूनाइटेड के दो उप मुख्यमंत्री बनाए जाएंगे। कौन बनेंगे, कौन होगा मुख्यमंत्री, ये सब कयास है। लेकिन देखिए, भारतीय जनता पार्टी का मुख्यमंत्री बिल्कुल नया चेहरा होगा और वो कोई,
अब भाजपा का मुख्यमंत्री कौन होगा? मतलब ये बातें तो पिछले वीडियो में भी आपने हमें बताई थी।
देखिए, कोई आरएसएस का व्यक्ति के हाथ में बिहार भाजपा का कमान जा सकता है, मतलब वो मुख्यमंत्री हो सकता है।
हम्म। अच्छा। अच्छा।
तो ये भी एक कयास लगाए जा रहे हैं और इन्हीं सब बातों के लिए, चूंकि ये लेजर पीरियड है अभी,
आपके सूत्र क्या बता रहे हैं?
देखिए हमारे सूत्र स्पष्ट तौर पे ये बता रहे हैं कि मुख्यमंत्री गए हैं, मुख्यमंत्री की वहाँ बहुत बड़े बड़े नेताओं से वहाँ मीटिंग उनकी होनी है, इस पे चर्चा होनी है। मुख्यमंत्री अमित शाह और प्रधानमंत्री से भी मिलने की उनकी योजना है, है ना।
हम्म। इस बार इलाज कराने तो नहीं ना गए हैं?
देखिए इलाज तो बहाना है, इलाज तो मुख्यमंत्री को ऐसा कौन सा इलाज है जो पटना में संभव नहीं है, या बाहर का कोई डॉक्टर आके उनका इलाज यहाँ नहीं कर, इलाज नहीं कर दे, तो इलाज तो बहानी है।
अच्छा। इलाज नहीं करे पाए। अच्छा। हम्म।
बेसिकली क्या है कि सियासी, सियासी हलचल जो है, उस सियासी हलचल को ठंडा करना रखना चाहते हैं, क्योंकि जनता दल यूनाइटेड में एक बड़ी टूट की संभावना दिख रही है।
हाँ।
वो जनता दल यूनाइटेड को टूटने नहीं देना चाहते हैं, उसको इंटैक्ट रखना चाहते हैं और इसी वजह से वो चाहते हैं कि विधानसभा चुनाव की सरगर्मी शुरू होगी तो सरगर्मी शुरू होगी तो हमारी पार्टी जो है वो एकजुट रह पाएगी।
मतलब ये एक चीज तो माना जा सकता है कि Nitish Kumar जी थक गए हैं, लेकिन थकने के बावजूद भी जदयू को स्टेब्लिश करने में लगे हुए हैं।
देखिए एक बात तो आप ध्यान में रख लीजिए, Nitish Kumar जी को भले कोई व्यक्ति कहे कि अवसरवादी हैं, पलटू हैं, लेकिन मैं Nitish Kumar को इस देश का सबसे विजनरी नेता मानता हूं।
हाँ। अच्छा।
इसलिए कि उम्र की इस दहलीज पे, इस पड़ाव पे अपनी स्थिति कमजोर होते हुए भी, अरे 45 को सीट आपके पास है, 85 को बीजेपी के पास है, है ना, फिर भी 16 को सीट पर चुनाव लड़े।
हम्म। अब फिर भी सोलह को सीट पे चुनाव लड़े, चुनाव लड़ रहे। हम्म।
राष्ट्रीय जनता दल के साथ जो राष्ट्रीय जनता दल के साथ जो उनका कॉम्बिनेशन था उसमें आर आरजेडी उनको 10 को सीट देने को तैयार नहीं था।
अब मुख्यमंत्री बने रहे। अच्छा।
आरजेडी कहता था कि नहीं 8 सीट पर आप लड़िए, बाकी सब लोगों के बीच में बांटा जाएगा।
हाँ।
और इन्होंने भारतीय जनता पार्टी के साथ गठबंधन करके 16 सीटों पे अपने उम्मीदवार उतारे और 16 सीट पर चुनाव लड़े।
खड़े कर लिए। अच्छा, दो चीजें आपने बताई है कि Nitish Kumar जी मुख्यमंत्री जी जो हैं Delhi गए हैं, तो एक तो क्या चुनाव होने की बात कही, दूसरा आपने कहा कि उनको एनडीए का कन्वेनर के रूप में नया पदभार दिया जा सकता है।
देखिए एन एन
दोनों में से कौन सी बात जो है सबसे ज्यादा सटीक लगती है आपको अपने सूत्रों के हिसाब से?
देखिए मुझे लगता है कि हमारे सूत्र जो बताते हैं कि नीतीश जी ये चाहते हैं कि चुनाव संपन्न हो जाए, है ना।
अच्छा। हाँ।
नीतीश जी बिहार की सत्ता छोड़ना नहीं चाहते हैं और वो जब तक जिंदा रहेंगे बिहार की सत्ता नहीं छोड़ेंगे।
नहीं चाहते। भाजपा में आने, भाजपा के साथ आने से पहले Nitish Kumar और भाजपा के साथ कमिटमेंट था क्या कि चुनाव को कराया जाएगा, विधानसभा चुनाव होने से पहले उसको कराया जाएगा?
ऐसा कोई कमिटमेंट नहीं था।
हाँ।
नीतीश जी चाहते थे लोकसभा के साथ विधानसभा का चुनाव हो जाए, लेकिन अभी अब नीतीश जी चाहते हैं कि वो समय तो बीत गया, अब चाहते हैं कि महाराष्ट्र और हरियाणा का जो चुनाव होना है उसके साथ साथ हम बिहार का भी चुनाव संपन्न करा लें।
हम्म। करा ले। तो ये बहुत ही बड़ी खबर हम आपको बता रहे थे और ये खबर ये थी कि Nitish Kumar Delhi गए हैं और सियासी तपिश बढ़ गई है। बिहार के राजनीति में 4 जून के बाद बड़ी सियासी उलटफेर की संभावना दिख रही है, दिख रही है।
है, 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 है।
आगे क्या कुछ होता है, देखिए आग लगता है तभी धुआं उठता है, तो कुछ ना कुछ तो जरूर।
नहीं, इसमें, इसमें एक और महत्वपूर्ण चीज है।
हाँ।
चार जून को सीट किसको कितना आता है यह भी डिपेंड करेगा, क्योंकि इस बात से भी कतई आप इनकार नहीं कर सकते हैं कि भारतीय जनता पार्टी के साथ गठबंधन टूट जाए तो फिर दूसरे विकल्प नहीं खुले हुए हैं, विकल्प के रास्ते खुले हुए हैं।
हम्म। हाँ। हाँ। हम्म। हम्म। विकल्प खुले हुए हैं।
आपने तेजस्वी यादव का बयान देखा होगा कि नीतीश जी के लिए हमारे रास्ते खुले, चाचा, चाचा के प्रति बहुत सॉफ्ट हैं, क्योंकि तेजस्वी को भी ये बात समझ में आ गई है कि बिना नीतीश जी के हम मुख्यमंत्री नहीं बन सकते हैं।
हम्म। चाचा के प्रति बहुत सॉफ्ट कॉर्नर है, सॉफ्ट कॉर्नर। हम्म। हम मुख्यमंत्री नहीं बन। तो ये बहुत ही बड़ी बात, गूढ़ बात जो आपको हम बता रहे थे। सोचा ये खबर लेकर के आए क्योंकि ये खबर को ब्रेक डाउन करना बहुत जरूरी था। ये खबर निकल करके आई थी कि सूत्रों के हिसाब से हमारे रिटर्न चीफ को जानकारी मिली थी कि Nitish Kumar Delhi गए हैं, कुछ न कुछ होना है और कुछ न कुछ होने की संभावना 4 जून के बाद बन रही है। देखिए क्या कुछ होता है 4 जून के बाद, फिर हम अपडेट लेकर के आएंगे। इस चीज पर हमारी पैनी नजर बनी हुई है। तब तक देखते रहिए Final Post, बने रहिए हमारे साथ, जुड़े रहिए हमारे साथ। हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।